नमस्कार, मैं हूँ लीला। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज का विषय है गोल और लंबी बाती का दीपक कब कब जलाना चाहिए। इस विषय पर हम बात करते हैं। हिंदू धर्म में दीपक जलाना बहुत शुभ और सौभाग्य बढ़ाने वाला माना जाता है। देवी देवताओं के सामने जलाया जाने वाला दीपक घर में सुख समृद्धि और पॉजिटिविटी लाता है। माना जाता है कि देवी देवता दीपक जलाने से खुश होते हैं और आशीर्वाद देते हैं। यही नहीं, दीपक जलाने से पितर भी खुश होते हैं और परिवार में खुशियों की सौगात का आशीर्वाद देते हैं। माना जाता है कि दीपक जलाने से घर में खुशहाली आती है। देवी देवताओं के सामने घी का दीपक, सरसों के तेल का या फिर अन्य अन्य किसी तेल से दीपक जलाने की परंपरा है। परंतु क्या आप जानते हैं कि दीपक जलाने के भी कुछ नियम, कुछ कायदे होते हैं। यदि इनका पालन नहीं किया गया तो यही दीपक घर की बर्बादी का कारण बन जाता है। घर में कंगाली छा जाती है, पितर नाखुश हो जाते हैं और परिवार के क्लेश बढ़ते हैं। आइए जानते हैं किन किन नियमों का हमें पालन करना चाहिए। आमतौर पर दीपक जलाने के लिए दो तरह की बाती बनाई जाती है, एक लंबी तरह की और दूसरी गोल। अगर आप सोचते हैं कि आप गोल बाती से ही काम चला लेंगे तो आपको बता दें कि आप गलत सोचते हैं, क्योंकि शास्त्रों में दोनों ही बातियों का अलग अलग महत्व बताया गया है। लेकिन ज़्यादातर लोग इस बात को नहीं जानते। क्या आप जानते हैं? यदि नहीं जानते तो इस वीडियो में जरूर देखें कहाँ कहाँ पर हमें लंबी बाती जलानी चाहिए। शास्त्रों के मुताबिक यदि आप केवल लंबी बाती का दीपक जलाते हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि इस तरह की बाती केवल मां लक्ष्मी, मां दुर्गा जी, मां सरस्वती समेत अन्य देवी के पूजन में जलाई जाती है। वहीं कुल देवता के पूजन में आंवले के पेड़ के नीचे भी लंबी बाती का दीपक जलाया जाता है। माना जाता है कि मां लक्ष्मी के सामने लंबी बाती का दीपक लगाने से घर परिवार में धन की वृद्धि होती है। वहीं कुल देवता के सामने लंबी बाती का दीपक जलाने से कुल की वृद्धि होती है। यही नहीं, लंबी बाती का दिया जलाने से सुख समृद्धि, धन संपदा, ऐश्वर्य आदि भी समय समय पर बढ़ता रहता है। अमावस्या या अन्य किसी दिन पितरों के लिए दीपक जला रहे हैं तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि यह दीपक लंबी बाती वाला होना चाहिए। गोल बाती का इस्तेमाल करने से पितर कभी खुश नहीं होते और घर में गरीबी आती है। परिवार के सदस्यों पर भी इसका बुरा असर पड़ता है, उनकी तरक्की रुक जाती है। वही ऐसा करने से हर सदस्य को किसी न किसी तरह की बीमारियों से परेशानी का सामना करना पड़ता है। इसलिए ध्यान रखें और पितरों के लिए हमेशा लंबी बाती का दीपक ही जलाना चाहिए। गोल बाती को फुल बाती भी कहा जाता है। शास्त्रों के मुताबिक गोल बाती का दीपक ब्रह्मा जी, इष्टदेव शिव जी, भोलेनाथ जी, विष्णु जी, विष्णु जी सहित अन्य देवी देवताओं के सामने जलाना शुभ माना जाता है। तुलसी के पौधे के सामने भी गोल बाती वाला दीपक ही जलाया जाता है। गोल बाती लगाने से घर में स्थिरता आती है। इस बात का ध्यान रखने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर में हमेशा रहती है। इसके अलावा पीपल या फिर वट वृक्ष की पूजा में भी गोल बाती का दीपक ही लगाना चाहिए। इस तरह भूल कर भी लंबी बाती का दीपक ना लगाएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.